महामंदी। Boom, slow down, recession, depression और मेल्ट डाउन। ये सब वर्ड जानिएगा तब न्यूज़पेपर लिख लिए, शब्द लिखे। अब देखो ग्राफ बनाएंगे पूरा क्लियर हो जाएगा, घबराना नहीं। ये सब कुछ शब्द हैं जो अर्थव्यवस्था में आपको मिलेगा। अब सुनो क्या है ये सब समझना है। ये नॉर्मल ईयर हुआ, मतलब एक नॉर्मल है इकोनॉमी, ना ज्यादा बूम, बहुत ज्यादा उछाल नहीं है, बहुत नीचे भी नहीं है, बहुत महंगाई भी नहीं है और बहुत सस्ताई भी नहीं। जब अर्थव्यवस्था तेजी से ऊपर बढ़ती है, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था कभी भी लगातार ऊपर नहीं बढ़ सकती। ये मेरी बात सुनना, जो हम बोले इस बात को ध्यान से दिमाग में सेट करो, ऑप्शन रहेगा, अभी क्वेश्चन कराएंगे आज। अर्थव्यवस्था में कभी भी किसी भी देश का GDP वृद्धि दर, ध्यान सुनिएगा, GDP वृद्धि दर कल पढ़ाए थे ना, GDP growth rate, GDP वृद्धि दर किसी भी देश का लगातार नहीं बढ़ सकता। बढ़ेगा घट जाएगा, बढ़ेगा घट जाएगा, बढ़ेगा घट जाएगा, घटेगा बढ़ जाएगा, घटे, लगातार घटता भी नहीं है। GDP, GDP सुनो, GDP लगातार बढ़ सकता है, घट भी सकता है, दिक्कत नहीं है, लेकिन GDP वृद्धि दर, परसेंटेज GDP, वो लगातार कभी नहीं। आपसे सवाल देगा, ये यूपीएससी का सवाल, सवाल क्या दिया कि पिछले पांच वर्षों में भारतीय अर्थव्यवस्था में GDP वृद्धि दर लगातार गिर रही है। कहना रेट है, परसेंटेज है, लगातार नहीं गिर सकता, कभी बढ़ेगा कभी घटेगा, कभी बढ़ेगा कभी घटेगा। हाँ, अगर रहता GDP लगातार बढ़ रहा है सही हो जाता, GDP लगातार घट सकता है, ऐसा हो सकता है, लेकिन कभी भी GDP ग्रोथ रेट किसी भी देश का, चाहे पाकिस्तान हो, खराब से खराब देश हो, जिसका GDP इकोनॉमी बहुत कमजोर है वैसा देश हो, म्यांमार हो, बहुत GDP कमजोर है, उसका भी ग्रोथ रेट बोलेगा, रेट परसेंटेज वाला, तो वो बढ़ता है घटता है, बढ़ता है घटता, लगातार कभी नहीं होता। दिमाग में सेट रखना है। जब GDP ग्रोथ रेट बढ़ रहा होता है तो ऐसी स्थिति को बोलते हैं बूम, इसी को बोलते हैं बूम। अंग्रेजी में ही लिखेंगे, बूम को क्या बोलेंगे? तेजी, मतलब अर्थव्यवस्था में तेजी है। अभी हमारी अर्थव्यवस्था बढ़ रही है, कोविड नाइनटीन में देखेंगे सब देश की अर्थव्यवस्था खराब हो गई, भारत दुनिया का लीडिंग इकोनॉमी था, हमारी भी अर्थव्यवस्था में कई सारे, मतलब जितने सेक्टर थे, उद्योग सेक्टर, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, यही ना तीन है मेनली। तो द्वितीयक क्षेत्र उद्योग, तृतीयक सेवा, ये दोनों निगेटिव में था। उद्योग धंधा बंद था, मजदूर काम नहीं कर रहा, और सेवा क्षेत्र सबको लॉकडाउन में छुट्टी है। लेकिन कृषि क्षेत्र हम लोग का पॉजिटिव था, 3.4% का ग्रोथ रेट था। तो दिमाग में सेट रखना, सब देश से अच्छा GDP हम लोग का रहा, बढ़ते रहा। तो भारतीय GDP बूम की स्थिति में लग रही थी, लेकिन है नहीं। अभी दिखाते हैं, अगर बूम कर गया तो एक टॉप पॉइंट पे पहुंचेगा ये पॉइंट, इसके बाद किसी भी देश की अर्थव्यवस्था नीचे जाएगी, लगातार बढ़ सकती ही नहीं। जो टॉप पॉइंट है इसको बोलते हैं पीक, पीक चोटी। इसके बाद अर्थव्यवस्था नीचे गिरती है, नीचे गिरा दी। बोलो क्लियर है? अच्छा एक बात समझिएगा, ये GDP ग्रोथ रेट नॉर्मल है, ये नीचे गिरा, इसके नीचे जाएगा ना तब GDP निगेटिव होगा। मान लो यहाँ 7.2, 3.7.2, 8.2, 9.2 आया, भारत का 9.2 से नीचे गिरा है, 9.2 है, 9.2 के बाद 8, 7, 6, 5, अभी हम लोग 7.2 में है, ध्यान दो। तो 9.2 के बाद नीचे गिरा, लेकिन निगेटिव तो नहीं हुआ। अरे बोलो, कोविड में हम लोग का GDP डायरेक्ट नीचे गिर गया था, माइनस साढ़े तेईस परसेंट। हम लोग का GDP ग्रोथ रेट चार बार निगेटिव आया है। आगे बढ़ेंगे, जब ये नीचे जाता है तो इसको बोलते हैं स्लो डाउन। इसको क्या बोलेंगे? Slow down. आपसे पूछेगा भारत की अर्थव्यवस्था अभी 7.2 यहां है, बूम किए थे हम लोग 9.2, यानी हम लोग का पीक था 9.2 परसेंट। हालांकि मनमोहन सिंह के काल में हमारा GDP पीक पे था 11.2 परसेंट, बारहवीं अर्थ पंचवर्षीय योजना में। तो अभी छोड़ो, 9.2 परसेंट हम लोग का बूम था, पीक पर थे, अभी 7.2 है, तो बताओ किसमें है, बूम में कि स्लो डाउन? हाँ, तो आपसे पूछेगा भारत की भारत की अर्थव्यवस्था इस वक्त गुजर रही है तेजी से, मंदी से, महामंदी से, सुस्ती से। हाँ, तो सुस्ती में अभी अर्थव्यवस्था, जल्दी से इसको बनाइए। स्लो डाउन का मतलब हम लोग अभी भी वृद्धि में हैं, पॉजिटिव ग्रोथ रेट है, निगेटिव आएगा तब घट रहे होंगे। स्लो डाउन का मतलब पीक से नीचे, यानी हम लोग का GDP ग्रोथ रेट सुस्ती में जरूर है लेकिन अभी भी बढ़ रहा है, 7.2 परसेंट ग्रोथ रेट आप जानते हो। बूम करना का मतलब लगातार GDP बढ़ रही है, स्लो डाउन का मतलब लगातार GDP घट रही है। पिछले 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 बार 7.3 था, अभी फिर 7.2 हो गया। Boom, peak, slow down. Peak का मतलब इससे ऊपर किसी देश की अर्थव्यवस्था नहीं है, इस देश में यही पीक, स्लो डाउन।
अब यहाँ से ना निगेटिव होना स्टार्ट होगा। इस पॉइंट से अब GDP निगेटिव में ग्रोथ रेट होगा। निगेटिव का मतलब GDP वृद्धि दर निगेटिव हो गया। पहले मान लो कि 100 GDP था, अब अंठानवे है, तो बताइए कितना ग्रोथ रेट होगा? 100 माइनस अंठानवे, अंठानवे माइनस सौ, अब बटे में 100 गुना में 100, कितना आया? माइनस टू परसेंट। तो इसी को निगेटिव, जिस पॉइंट पर पहली बार निगेटिव होता है उसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन, देखो यही सब थोड़ा सा तुमको डर लगेगा इससे, ये सब वर्ड अगर क्लियर, संकुचन, संकुचन अगर किसी के GDP में लग गया, जैसे कोरोना में साफ साफ हर पेपर में आप देखते होंगे, अगर पेपर पढ़ते होंगे तो, तो कोरोना में डायरेक्ट लिखता था भारत की GDP दूसरी तिमाही में संकुचन फेज में है, क्योंकि मार्च से लॉकडाउन लगा था, 45 दिन का पहला लॉकडाउन लगा था, तो दूसरे फेज में संकुचन, संकुचन का मतलब तुम्हारे दिमाग में आ जाना चाहिए अच्छा अब निगेटिव होने वाला, बोलो क्लियर है। संकुचन के बाद GDP नीचे की ओर, मतलब निगेटिव ग्रोथ रेट देती, निगेटिव ग्रोथ रेट लगातार दो क्वार्टर तक, जैसे क्यू क्वार्टर याद है, GDP कितने बार निकलता है साल में? चार, Q one, Q two, Q three, Q four, clear है ना? अप्रैल से जून, फिर जुलाई से सितंबर, ध्यान दो, लगातार दो क्वार्टर में, एक क्वार्टर से नहीं होगा, जैसे कोविड में बस एक क्वार्टर में साढ़े तेईस का माइनस नेगेटिव ग्रोथ रेट था, लगातार दो क्वार्टर तक, दो क्वार्टर तक लगातार अगर निगेटिव ग्रोथ रेट रहा निगेटिव में, तो इसी को बोलते हैं रिसेशन। अब हम यहां लिखेंगे, ध्यान से सुनना, पहले देखो रिसेशन, रिसेशन अभी सब पूछेगा तुमसे, मंदी, मंदी का मतलब लगातार कितने क्वार्टर तक मंदी होना चाहिए? हाँ, लगातार दो क्वार्टर में GDP ग्रोथ रेट या वृद्धि दर लिख देते हैं हम, GDP वृद्धि दर निगेटिव। अगर सिर्फ एक क्वार्टर में निगेटिव है तो उसको रिसेशन नहीं बोलते, उसको कॉन्ट्रैक्शन बोल के छोड़ देंगे। लगातार दो क्वार्टर तक अगर रह गया रिसेशन निगेटिव तो उसको रिसेशन बोलते हैं। अभी सवाल पूछेगा आपसे कि मंदी के दौरान, मंदी के दौरान कितने तिमाही तक GDP ग्रोथ रेट निगेटिव रहता है? एक तिमाही, दो तिमाही, तीन तिमाही, चार तिमाही, दो तिमाही, लगातार, क्वार्टर का मतलब तिमाही, लगातार छह महीना तक कुल मिला के दो तिमाही तक अगर GDP ग्रोथ रेट निगेटिव रहा तो अर्थव्यवस्था मंदी में चल जाता है। ठीक, एक चीज होता है महामंदी, आप देख लो यहां से यहां तक, अब फिर GDP ऊपर जाएगा, यहां से यहां तक को बोलते हैं महामंदी, इस पॉइंट के नीचे तक डिप्रेशन, महामंदी।
महामंदी। एक बार समझ जाएँगे तो आसान हो जाएगा। सुनिए, अगर GDP एक नॉर्मल से बढ़ने लग जाए लगातार तो बूम, सबसे ऊपर पीक। अगर घटने लग जाए लेकिन पॉजिटिव में घटे, ये समझते हो, स्लो डाउन में GDP नेगेटिव होगा, इसके नीचे नेगेटिव होगा। तो स्लो डाउन में पॉजिटिव में लेकिन घट रहा है तो उसको स्लो डाउन यानी कि सुस्ती कहते हैं, मंदी नहीं कहते। कॉन्ट्रैक्शन पहला बार नेगेटिव, एक क्वार्टर नेगेटिव हुआ कोई दिक्कत नहीं, चलता है। लगातार दो क्वार्टर तक नेगेटिव हो गया तो GDP किसमें है, तब उसकी अर्थव्यवस्था को बोलते हैं मंदी, रिसेशन। क्या बोलते हैं? रिसेशन, मंदी ध्यान रखेंगे। अगर अभी सवाल पूछा पूछेगा आपसे, सुनिएगा ध्यान से, अगर तीन साल तक, तीन वर्ष तक, एक दो नहीं, अगर लगातार तीन वर्ष तक रिसेशन रहे, रिसेशन का मतलब GDP लगातार नेगेटिव हो, तीन वर्ष तक रिसेशन रहे, अगर लगातार तीन वर्ष तक, सुनना पहले लिखना बाद में, सुन लीजिए, लगातार तीन वर्ष तक क्या चले? रिसेशन। रिसेशन मतलब मंदी, लगातार तीन साल तक मंदी चले और GDP वृद्धि दर दस प्रतिशत निगेटिव हो जाए, माइनस दस परसेंट से नीचे हो जाए, तो उसको महामंदी बोलते हैं। दिमाग में ध्यान रखोगे, GDP वृद्धि दर दस प्रतिशत से नीचे गिर जाए, दस प्रतिशत से नीचे गिर जाए, और कितने साल तक? तीन साल तक, तब उसको क्या बोलेंगे? महामंदी। महामंदी उन्नीस सौ उनतीस तीस में यूएसए में आया, दो हज़ार सात आठ में फिर आया था। तो दिमाग में सेट रखोगे, आगे पढ़ेंगे, यही सब आपको दिखने को मिलेगा कि महामंदी रिसेशन कितने साल होना चाहिए? तीन साल। अगर दो क्वार्टर तक निगेटिव है तो उसको रिसेशन, और अगर मंदी लगातार तीन साल तक है तो उसको महामंदी। लेकिन GDP भी कितना नीचे गिरना चाहिए? माइनस दस, तब महामंदी। इसके बाद देखो कि GDP किसी भी देश का उठेगा ही ऊपर। रिसेशन के बाद, डिप्रेशन के बाद जब ऊपर उठता है, ऊपर उठता है, तो जो सबसे लोवेस्ट पॉइंट है, सबसे नीचे, इसको बोलते हैं ट्रफ, अंग्रेजी में। क्रेस्ट एंड ट्रफ याद है, वेब में पढ़े होगे, हिंदी में इसको बोलते हैं गर्त, कि GDP अब गर्त में चल गई, मतलब आप सबसे खराब स्थिति में, बदहाल देश है, बिक गया सब कुछ, अब ऊपर बढ़ेगा GDP. आगे लिख लीजिए, गर्त लिख लेंगे। अब यहां से आगे बढ़ेगा GDP, अब कैसे भी जा सकता है, इसको बोलते हैं रिकवरी। रिकवरी। अब रिकवरी कई प्रकार के होते हैं। रिकवरी मतलब फिर से अपना पोजीशन में आना। रिकवरी कई प्रकार के होते हैं।
लिख लिए? ये सब पूछ सकता है आपसे कि लगातार दो क्वार्टर तक GDP नेगेटिव होगा उसको मंदी बोलेंगे। लगातार तीन साल तक मंदी है, दस परसेंट से नीचे महामंदी, सबसे खराब स्थिति, गर्त। उसके बाद रिकवरी होगा। रिकवरी के कई प्रकार होते हैं, स्टेजेस होते हैं। लिखो स्टेजेस ऑफ रिकवरी। लिख लिए इतना, लिख लो पहले आराम से। रिकवरी स्टेजेस, रिकवरी के चरण। अभी सब कुछ नहीं, बहुत आसान है। एक और रहेगा वी शेप रिकवरी, शेप को आकार बोलते हैं, भी आकार की रिकवरी। यू शेप रिकवरी, ये सबसे सवाल जिससे आएगा हम वो लिखवा देते हैं। यू शेप। तीसरा एल शेप रिकवरी, चौथा डब्ल्यू शेप रिकवरी और पांचवा है शू शेप रिकवरी, शू शेप। एक काल्पनिक भी होता है जे शेप रिकवरी, ऐसे लिखेंगे। जे लग रहा है, ये दोनों में अंतर है। इस शू से बढ़िया से नाइकी का देखें, टी शर्ट में नाइकी का कैसे लिखा रहता है, तो ये शू शेप रिकवरी हल्का सा ऐसे टेढ़ा कर दे, और जे ऐसे रहेगा, नीचे से जाएगा और ऐसे चलता जाएगा, इसको जे शेप रिकवरी कहते हैं। ये सब इसलिए बता रहे हैं कि पेपर में ये सब वर्ड मिलेगा। The economy is now in the phase of W shape recovery. अब इसमें एग्जाम में क्या सवाल आएगा सुनो खाली, पहले ये समझे कि नहीं ऐसे रिकवरी हो रहा था, ध्यान दीजिए पहले समझ लो। अब रिकवरी होना है, तो रिकवरी कैसे भी हो सकता है। रिकवरी होगा कि ऐसे यू बना के हो तो इसको कहेंगे U shape recovery. Direct recovery हो जाए, खड़े ऐसे भाग जाए, इसको वी शेप रिकवरी कहेंगे। ऐसे भी हो सकता है कि रिकवरी हो अब फिर अर्थव्यवस्था गिर जाए, अब फिर रिकवरी हो, ये दो बार गिर गया, इसको क्या बोलेंगे? डब्ल्यू शेप। दो बार गिरता है इसको डबल डिप बोलते हैं। डब्ल्यू नहीं लिखा रहेगा पेपर में, पेपर में लिखेगा डबल डिप, इसको क्या बोलेंगे? डबल डिप। तो डब्ल्यू का दूसरा नाम है डबल डिप, डबल डिप, दो बार डिप कर गया।
क्या हो रहा है? अब ध्यान दीजिए, एग्जाम में क्या सवाल आएगा, बस दो क्वेश्चन पूछता है यहां से। सबसे खतरनाक है एल शेप रिकवरी, बस यही पूछेगा। सबसे खतरनाक, most dangerous recovery in economy is L shape, इतना ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि आप देखिए एल शेप में क्या हो रहा, रिकवरी हो ही नहीं रहा, ऐसे गया नीचे आया। अब एल शेप रिकवरी देखना, यहां एल बनेगा, नीचे जाके ऐसे जाएगा। बोलो रिकवरी है, ऊपर गया है? नहीं। इस सबसे जिस देश की अर्थव्यवस्था एल शेप में चला गया, समझो वो देश अब बाहर नहीं निकल सकता, सबसे खतरनाक अर्थव्यवस्था का इकोनॉमी है, सॉरी सबसे खरा, खराब रिकवरी है एल शेप। जे शेप देखो क्या है, जे शेप, इससे भी सवाल पूछेगा। ये ऊपर गया, जे बनाया, जे बन गया, देखो ये जे नहीं है, और उसके बाद ऐसे रह गया। बताइए इस देश में क्या हुआ कि पॉजिटिव ग्रोथ रेट हमेशा मेंटेन हो गया, नहीं हो गया? और आपको हम समझाए थे, क्या किसी भी देश की अर्थव्यवस्था एक समान पॉजिटिव रह सकती है? नहीं। इसलिए इसको बोलते हैं काल्पनिक रिकवरी, इमेजिनरी। यही दोनों सवाल पूछता है दोस्त, और कुछ नहीं पूछेगा आपसे, यही दोनों पूछेगा। काल्पनिक रिकवरी है, U shape, L shape, W shape, J shape. लड़का को पता चल रहा है उस समय। अब एक बार देख लिए तो कोई सवाल है आप बना दो। यही दो सवाल है, सबसे खतरनाक एल है और काल्पनिक है जे। पेपर में डब्ल्यू नहीं मिलेगा, डबल डिप मिलेगा। बूम का मतलब ग्रोथ रेट बढ़ना की घटना, बढ़ना। सबसे ऊपर को पीक, सबसे नीचे को गर्थ, सबसे नीचे को गर्थ। पहली बार निगेटिव होगा तो कॉन्ट्रैक्शन यानी संकुचन, पहली बार निगेटिव संकुचन, लगातार दो क्वार्टर तक निगेटिव, मंदी। अरे बोलो ना, तीन साल लगातार मंदी, महामंदी। क्लियर है? सबसे खतरनाक रिकवरी कौन? एल। काल्पनिक जे, काल्पनिक जे। बस चलिए, हम लोग पढ़ रहे थे नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय। इसमें पहला ही टॉपिक था GDP, थोड़ा मुश्किल था, हम लोग GDP पढ़ लिए। अब पढ़ेंगे जीएनपी। अब कुछ है नहीं, एक टर्म है एनडीपी और एक कौन है एनएनपी, और प्रति व्यक्ति आय। ध्यान दो, बहुत इजी है, अब एकदम समझना ध्यान से। सुनिए, अब लिखो नहीं, पहले सुनो। जीएनपी इसको बोलते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट।
सकल घरेलू नहीं है ये, राष्ट्रीय उत्पाद, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। अब इसका क्या मतलब है, सुनिए ध्यान से। सकल राष्ट्रीय उत्पाद का मतलब होता है कि अगर भारत के अंदर की बात करें तो भारत के सीमा के अंदर, घरेलू सीमा में जो उत्पादन होगा उसको तो GDP बोलेंगे। घरेलू सीमा में जो उत्पादन होगा GDP होगा। लेकिन आप खुद सोचिए कि यहां मान लो अमेरिका का कोई विदेशी आदमी दिल्ली में आके काम कर रहा है, गुड़गांव में करता ही है, वो विदेश का आदमी कमा के कहां भेजेगा? अपना देश में भेजेगा। तो हमारे देश में क्या इसके पैसे से तरक्की हुआ? कमाया यहां। अमेरिका में ऐसा कोई देश नहीं है जहां भारतीय नहीं है। अमेरिका में भारतीय है, उसको प्रवासी बोलते हैं। तो अमेरिका में भारतीय जो पैसा कमाए वो अपना माए बाप को यहां भेजेगा? अरे बोलो, तो ई वाला पैसा हम लोग को काम में आ गया, आ, जो विदेशी लेके गया वो काम में आया ही नहीं। इसीलिए कहते हैं कि जीएनपी का मतलब क्या है? जीएनपी का मतलब है कि एक देश के नागरिकों के द्वारा, बढ़िया सुनना, किसी एक वित्तीय वर्ष में, यहां भी वित्तीय वर्ष है, वित्तीय वर्ष कब से कब तक होता है? एक अप्रैल से इकतीस मार्च। किसी एक वित्तीय वर्ष में, इन एनी फिस्कल ईयर, देश के नागरिकों के द्वारा, ब्लू टी शर्ट कोची कर रहा है रे, किसी एक वित्तीय वर्ष में देश के नागरिकों के द्वारा किया गया कुल उत्पादन, नागरिक के द्वारा, अब नागरिक विदेश में भी रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, देश के नागरिकों के द्वारा किया गया कुल उत्पादन तथा कुल उत्पादन का मतलब क्या, उत्पादन क्या चीज का करते हैं? सेवा और वस्तु। अरे दो ही चीज का ना उत्पादन है। कुल उत्पादन में सेवा और वस्तु, कौन सी वस्तु? अंतिम वस्तु। कुल उत्पादन के सेवा और अंतिम वस्तु के मौद्रिक मूल्य को जीएनपी कहते हैं। GDP क्या है? देश के सीमा के अंदर विदेशी भी अगर काम कर रहा है तो भी GDP है। लेकिन जीएनपी कह रहा है कि नहीं, GDP में हम लोग को फायदा नहीं है, भारत का नागरिक बाहर से कमा के यहां भेज रहा है वो तो जोड़ ही नहीं रहे हैं, यहाँ का नागरिक लेके जा, दूसरा देश का नागरिक यहां से लेके चला गया, वो जोड़ रहा है, यही गलत है। GDP का मतलब वित्तीय वर्ष में किसके द्वारा उत्पादन करना है? नागरिक के द्वारा, देश के नागरिक के द्वारा। कहां उत्पादन करना है? कहीं भी करे, देश का नागरिक कहीं भी उत्पादन करे उसका उत्पादन जुड़ेगा जीएनपी में। लिखिए डेफिनेशन लिखिए, उसके बाद समझा देते हैं और आसानी से, तुरंत हो जाए। किसी एक वित्तीय वर्ष में, इन एनी फिस्कल ईयर, किसी एक वित्तीय वर्ष में देश के नागरिकों के द्वारा देश के नागरिकों के द्वारा उत्पादित उत्पादित सेवा एवं अंतिम वस्तु के मौद्रिक मूल्य को, सेवा एवं अंतिम वस्तु के मौद्रिक मूल्य को सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। सेवा एवं अंतिम वस्तु के मौद्रिक मूल्य को सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। In any fiscal year comma the monetary value of the monetary value of final goods and services produced by the citizens of a country is called GNP. Is called GNP. अरे GDP क्या था याद करिए तो, GDP क्या था? देश के सीमा के अंदर, देश के सीमा के अंदर जितना उत्पादन हुआ सब GDP, यही ना है कुल मिला के। देश के घरेलू सीमा के अंदर जितना, अरे सुनो, घरेलू सीमा के अंदर जितना उत्पादन हुआ उसको GDP कहते हैं। सुनिएगा ध्यान से, इस सीमा में जितना उत्पादन हुआ, बोलो इस सीमा में कौन कौन उत्पादन किया है? या तो एगो देसी आदमी उत्पादन किया या विदेशी, यही दोनों ने उत्पादन किया। अब सुनो जीएनपी क्या कहता है? जीएनपी कहता है ना ना हम जीएनपी में विदेशी का पैसा नहीं जोड़ेंगे। तो बताओ देसी का जोड़ोगे कि नहीं जोड़ोगे? तो इसमें विदेशी का घटा देते हैं। GDP में क्या करते हैं? विदेशी का घटा देते हैं। विदेशियों, विदेशियों के द्वारा या विदेशियों की आय। सुनो फिर से, GDP का मतलब देश में कितना उत्पादन हुआ। देश में दो चीज उत्पादन करता है, कौन कौन करता है? देसी और विदेशी। हम ये कह रहे हैं जीएनपी का मतलब देसी के द्वारा कितना उत्पादन, तो विदेशी घटा दी। अरे बोलो क्लियर है? अब विदेशी घटा दिए तो आप ये बताइए कि जीएनपी में खाली देश के सीमा के अंदर है कि बाहर भी कुछ लोग काम कर रहे हैं? वो बाहरी व्यक्ति पैसा जमा करके भारत नहीं देगा? देगा, तो जोड़ना पड़ेगा क्या?
देश के नागरिक जो विदेश में आय प्राप्त कर रहे हैं, विदेश में, विदेश में नागरिकों का प्राप्त आय, नागरिकों की आय, नागरिक हम लोग के विदेश में जितना कमा रहे हैं वो वाला। तो जीएनपी का फॉर्मूला हम लोग क्या बन गया, जीएनपी बराबर GDP, बस कुछ नहीं करना, GDP मतलब देश में जितना उत्पादन हो रहा था, हमको खाली देसी से उत्पादन करना है, विदेशी घटा देंगे, और देसी बाहर भी तो है तो बाहर वाला देसी जोड़ देंगे। अरे बोलो, बाहर वाला जोड़ोगे, बाहर से जो पैसा, अच्छा एक बात बताइए, थोड़ा सा सुनो, एक्स से क्या होता था? एक्सपोर्ट, और एम से इंपोर्ट, आयात। सुनना, थोड़ा सा समझना तो कंफ्यूज कर जाओगे। कोई कोई चीज देश में सामान मंगाए वस्तु, तो वो आयात है कि निर्यात? आयात। एम ना है वो, ठीक। अच्छा, हम लोग अपना उत्पादन कहीं भेजे तो निर्यात है, उसको क्या बोलेंगे? एक्स। क्लियर है सबको इतना? अच्छा एक बात बताना, जब आप वस्तु, सुनिएगा ये समझना, अगर हम वस्तु किसी दूसरे देश में, मान ले सऊदी अरब में भेज रहे, हम अपना सामान प्रोड्यूस करके सऊदी अरब में भेज रहे टमाटर, यहां बनाए टमाटर सऊदी अरब भेज दिए, जब सऊदी अरब में टमाटर भेजे तो उसको क्या बोलेंगे? एक्स। अच्छा एक बात बताओ, एक्सपोर्ट करेंगे तो सऊदी अरब पैसा लेगा कि देगा? हाँ, फिर से सोचो, हम टमाटर दिए सऊदी अरब को तो पैसा ही लेगा या भारत को देगा? इसका मतलब जब एक्सपोर्ट करते हैं तो पैसा आता है कि जाता है? हाँ, इसका मतलब रुपया आ रहा है, आया। क्लियर है इतना? अच्छा, अब हम मान लेते हैं कि सऊदी अरब में हुआ खजूर, और खजूर को हम मंगाए इंडिया। जब खजूर इंडिया मंगाए तो उसको इंपोर्ट की एक्सपोर्ट? अरे आयात की निर्यात? आयात। जब आयात करेंगे तो भारत पैसा लेगा इससे कि पैसा देगा? हाँ, तो यहां पैसा गया। बोलो क्लियर है? हम ऐसे भी तो कह सकते हैं, एक्स का मतलब सामान गया लेकिन पैसा आया, एम का मतलब सामान आया लेकिन पैसा गया। देखना ध्यान से, जीएनपी क्या है? सुनो, जिसको नहीं समझ में आ रहा है बढ़िया से दिमाग में सेट करो इसको। देश में जो उत्पादन होता है उसको GDP कहते हैं, और देश के अंदर दो उत्पादन कर सकते हैं, देसी और विदेशी। हम ये कह रहे हैं कि जीएनपी का मतलब राष्ट्रीय उत्पाद है, राष्ट्रीय व्यक्ति, राष्ट्र का आदमी जो उत्पादन कर रहा है उसको जीएनपी कहते हैं। तो देश वाला जोड़ोगे कि विदेश वाला? हम यहां GDP लिख दिए तो इसमें तो दोनों ना आ गया, दोनों का पैसा इसमें, किसको घटाना होगा? विदेशी का। विदेशी हम लोग से पैसा लेके गया कि पैसा पहुंचाया? पैसा गया को क्या बोलते हो? एम।
ध्यान रखना बढ़िया से। और सुनो एक बात, अमेरिका में कोई भारतीय आदमी है, भारतीय आदमी है अमेरिका में, और अमेरिका में भारतीय आदमी है, वो पैसा भारत भेजेगा? अरे बोलो, तो वो बोला जोड़ोगे जीएनपी में कि नहीं? हाँ, जीएनपी का मतलब राष्ट्र का आदमी कहीं भी उत्पादन कर रहा है सबको जोड़ दो। जीएनपी का मतलब राष्ट्र का आदमी कहीं, नागरिक कहीं भी उत्पादन कर रहा है उसको जोड़ देंगे। तो जीएनपी का मतलब राष्ट्रीय आदमी जोड़ेंगे, इसका पैसा जोड़ना होगा। ये बताओ पैसा आया देश में कि गया? पैसा आया तो एक्स प्लस एक्स। क्या इसको ऐसा लिख सकते हैं, जीएनपी बराबर GDP plus X minus M. अरे बोलो, अभी आयात निर्यात नहीं सोचना। एक्स और एम का मतलब रुपया आया, यहाँ रुपया आया, ये एक्स क्या है? विदेश, विदेश में रहने वाले भारतीयों द्वारा इनकम, विदेश में रहने वाले, विदेश में रहने वाले भारतीयों का पैसा। और एम क्या है? देश में रहने वाले विदेशियों का पैसा। अरे बोलो, तो जीएनपी का मतलब समझे? जीएनपी का मतलब हुआ कि हम एगो शॉर्ट एग्जांपल देते तब क्लियर होगा। पहले इसका लिख लीजिए। तो हमको लगता है कि भारत उरत कर रहे हैं, तुम्हारा दिमाग नहीं सेट कर रहा है, कोई खचरा एग्जांपल सोचते हैं। पहले फॉर्मूला लिखिए, जीएनपी बराबर, जीएनपी बराबर GDP plus X minus M. GDP बराबर, जीएनपी बराबर GDP plus X minus M. X के नीचे लिखिए, एक्स के नीचे ऐसे लिखो, जीएनपी बराबर GDP plus X minus M. X के नीचे लिखो, एरो देखो, देश के नागरिकों, देश के नागरिक, देश के नागरिक जो विदेशों में आय अर्जित करते हैं, देश के नागरिक जो विदेशों में आय अर्जित करते हैं, the income of citizens in abroad, देश के नागरिक जो विदेशों में आय अर्जित करते हैं, एम के नीचे लिखेंगे, विदेश के नागरिक, विदेश के नागरिक जो देश में आय अर्जित करते हैं, income of foreigners in the country, विदेश के नागरिक जो देश में आय अर्जित करते हैं, विदेश के नागरिक जो देश में आय अर्जित करते हैं, लिख लिए। हम एग्जांपल देते हैं, पहले समझ लीजिए। ये x माइनस एम आप समझ गए, इसको बोलते हैं एन एफ आई ए। है कुछ नहीं, इन नाम ही सब लिख दिया है जो इकोनॉमिक्स भारी लगता है। एन एफ आई ए का मतलब है net factor income from abroad. लिखो net factor income from abroad. फिर से फॉर्मूला लिख के एन एफ आई ए नीचे लिखिए, net factor income from abroad, विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय, विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय, विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय, विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय। अभी हम एग्जाम्पल देंगे, सब क्लियर हो जाएगा, घबराना नहीं। एग्जाम्पल अभी हम दिए नहीं है, अभी हम खाली समझा रहे हैं। केस, तीन केस, अब लिखना नहीं, पहले सुन लीजिए। तीन केस हो सकता है एनएफआईए के संबंध में। एक्स माइनस एम, सुनना ध्यान से दोस्त, बहुत इजी है, एकदम महा चटनी है। देखो तीन चीज हो सकता है, या तो एक्स एम के बराबर हो जाए, या एक्स एम से बड़ा हो, या क्या हो सकता है एक्स एम से छोटा हो। एक्स का मतलब क्या है? एक्स का मतलब है देसी जो विदेश में कमाते हैं, हम लोग का आदमी जो अमेरिका सऊदी अरब में कमा रहा है वो एक्स है, क्लियर। और जो विदेश का आदमी भारत में कमा रहा है वो एम है। अभी एग्जांपल देंगे, बहुत आसान हो जाएगा। तो एक्स और एम समझना, एक्स का मतलब हमारा आदमी जो विदेश में है, एम का मतलब विदेश का आदमी जो देश में। बोलो क्लियर है सबको? दो चीज, तीन चीज हो सकता है, या तो एक्स एम के बराबर हो जाए। अब आप बताओ, सिंपल सोचना, गणित लगाना है, गणित। अगर एक्स बराबर एम है तो जी एन पी क्या होगा? बराबर GDP, ये तो जीरो ना हो जाएगा जी, नहीं होगा जीरो, ये दोनों बराबर है, ई वन है तो ई भी वन है तो जीरो। जीएनपी बराबर GDP, जिस देश के लिए जीएनपी और GDP बराबर हो जाए, इसका क्या मतलब हुआ कि इस देश का कोई आदमी बाहर नहीं है और ना ही इस देश में बाहर का कोई आदमी। अरे बोलो यार, ऐसे देश को बोलते हैं एब्सोल्युटली क्लोज्ड इकोनॉमी, पूर्णतः बंद अर्थव्यवस्था। यही सब पूछेगा कि पूर्णतः अर्थव्यवस्था में x बराबर m, x greater than m, x less than m। दरोगा का सवाल देखना इस बार का, लड़का ये सब x m समझ नहीं रहा। इसको क्या बोलते हैं? पूर्णतः एब्सोल्युटली बंद अर्थव्यवस्था। ऐसा अर्थव्यवस्था आज किसी देश का नहीं। आज हर देश में कहीं ना कहीं नागरिक बाहर कमा रहा है, उसका नागरिक अंदर, एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो ही रहा। दूसरा क्या स्थिति है, x बड़ा हो जाए m से, सुनना ध्यान से दोस्त, नहीं तो गड़बड़ा जाएंगे आप लोग अभी। x बड़ा हो जाए m से, मान लेते हैं ये वन वन था तो जीरो हो गया, ये घट के जीरो हो गया, जीएनपी GDP बराबर। x बड़ा हो जाए, ई वाला आठ हो जाए, आई वाला तीन हो जाए, तो बोलो क्या होगा? जीएनपी मान लेते हैं जीएनपी बराबर GDP प्लस आठ माइनस तीन पांच। बोलो जीएनपी GDP के बराबर है कि GDP से ज्यादा है? ज्यादा, पांच जोड़ने पर आता है। अरे बोलो ना यार, यानी इस केस में जीएनपी GDP से बड़ा हो गया क्योंकि पॉजिटिव ना आएगा, इसका मतलब है जीएनपी ग्रेटर देन GDP। जिस देश का जीएनपी GDP से ज्यादा होता है उस देश को विकसित अर्थव्यवस्था कहते हैं, विकसित, डेवलप्ड इकोनॉमी। मतलब एक्स ज्यादा है, मतलब देश का आदमी विदेश में ज्यादा कमाता है और विदेश का आदमी देश में कम कमाता है। ऐसा कोई देश है तो उसको बोलेंगे विकसित। देसी आदमी जो अमेरिका जा रहा है वो ज्यादा कमा रहा है, अब विदेश का आदमी देश में कम कमाए तो उसको बोलते हैं विकसित। और तीसरा क्या स्थिति है, एक्स कम हो जाए यानी कि यही तीन हो जाए आई आठ हो जाए, तीन रुपया कमाते हैं और आठ रुपया हमारे यहां से लेके चल जाता है, बोलो क्या हो जाएगा, माइनस पांच, मतलब जीएनपी GDP से बड़ा हुआ छोटा, तो जीएनपी लेस देन GDP. यही भारत का हाल है। भारत का हाल समझ लो, भारत का आदमी विदेश में कम कमाता है, विदेश का आदमी भारत में ज्यादा पैसा कमाता है। एप्पल भारत में सब फोन बेच रहा है, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, यूट्यूब, ये सब विदेश का कंपनी है जो भारत के युवाओं से पैसा लेके जा रहा है। तो विदेश वाला कंपनी हमारे यहां अगर आठ रुपया कमा रही है, एग्जाम्पल दिए, तो हम लोग का आदमी विदेश जाता है, ज्यादा आदमी विदेश में हमारा ही है, लेकिन वो जाता है मजदूरी करने, वो कम पैसा कमाता है, वो तेल का फैक्ट्री में लग गया। कितना लोग कनाडा जाते हैं तो ट्रक ड्राइवर बन जाते हैं। बात समझ रहे हैं? यानी हमारा आदमी विदेश में कम पैसा कमाता है, विदेशी हमारा यहां ज्यादा लूट रहा है। अब आपको जान के आश्चर्य होगा कि चीन हमारे से 200 करोड़ का व्यापार करता है, जिसमें 160 करोड़ चीन ले लेता है, हम लोग 40 करोड़ उससे खींचते हैं। तो बात समझ रहे हो? तो भारत का स्थिति स्थिति यही है, इसीलिए भारत को कहते हैं विकासशील, डेवलपिंग इकोनॉमी।
जिस दिन हम लोग का आदमी विदेश में ज्यादा कमाने लग जाएगा उस दिन हम लोग भी विकसित हो जाएंगे। लिख लीजिए इसको। अब हम एक एग्जांपल देते हैं, ये घर है, घर, एक घर। अब छोड़ो भारत नहीं समझ रहे हो तो घर के लिए GDP जीएनपी हमको बता दो तो क्लियर हो जाए। अब जिससे पूछेंगे पहले वही बताएगा, ये कि बोलने लग जाना झूठों के। घर में एक लड़का है राम, आई चार हजार रुपया कमाता है। एक लड़का है श्याम, ये छह हजार कमाता है। इसी घर का एक व्यक्ति है मोहन, जो दिल्ली कमाता है, आई यहां बारह हजार कमाता है। इस घर में एक नौकरानी भी है, उसका नाम है गीता, वो दो हजार लेके निकल जाती है, पैसा लेके ना। अब हम पूछेंगे आपसे, इस घर का GDP क्या होगा? इस घर का GDP क्या होगा? GDP का मतलब घर के अंदर कितना उत्पादन हो रहा है। और जीएनपी, हल्ला नहीं करो, और जीएनपी का मतलब देश का यानी घर का आदमी कितना कमा रहा है, और घर से अगर कोई जा रहा है तो उसको भी समझाना। चलो पीछे से खड़ा हो जाओ। हाँ टोपी बोलो, GDP छड़ी लाइए तो। तुमको GDP नहीं होश में आ रहा है अभी। GDP तो पहले भी इसका निकलवाए थे हम। हल्ला नहीं करो, बोलो क्या बोल रहा है, कितना रुपया? रुपया बोल, रुपया क्या? चौबीस हजार। चौबीस हजार GDP है रे। बाहर आओ, हाँ बाहर आओ, यहीं। कैसे हुआ बारह हजार बताओ? भाई तुम बारह बोला था, कितना बोला था? देश का घर के अंदर कितना उत्पादन? बैठो, सही ना बोला जी? घर के अंदर कितना उत्पादन हो रहा है? राम चार हजार कर रहा है, ये छह हजार। और गीता का उत्पादन भी तो घर के अंदर ही हो रहा है, भले ही विदेशी है, घर की नहीं है, लेकिन उत्पादन तो घरे में हो रहा है। कितना GDP होगा? बारह हजार। वाह बहुत अच्छा, चलो ये तो हो गया, क्लियर है ना सबका? चलो अब इस देश, अब इस घर का जीएनपी, अगर जीएनपी बता दिए तो क्लियर हो जाए। खड़ा होइए आप, बताइए घर का जीएनपी कितना? हल्ला नहीं करो कोई, जल्दी खड़ा होइए।
उतना कैलकुलेशन है तो लग रहा है कि भारतीय का GDP, सीएसओ के अध्यक्ष हैं क्या आप? हाँ बोलो। बाईस हजार कैसे? छह हजार और चार हजार। इन्होंने कहा कि चार हजार राम का, छह हजार श्याम का, बारह हजार किसका? मोहन का। ठीक, तो छह चार दस और बारह बाईस हो, बाईस हजार हो गया। बोलो कौन कौन को लग रहा है बाईस हजार आंसर? देखो इसका तो गलत हो गया। बैठो, कितना होगा? बीस। अरे आपको देखना होगा कि विदेश में भी अगर घर का आदमी रह रहा है, घर का आदमी घर में चार हजार और छह, एगो विदेश में भी रह रहा है, दिल्ली कमा रहा है, कितना? बारह हजार, तो जोड़ दिए, बहुत अच्छा। लेकिन ये भी देखना होगा कि घर से कोई पैसा लेके जा भी रहा है क्या, ये विदेशी ना हो गया, तो ये वाला पैसा तो घर में काम आया नहीं, तो इसको क्या करेंगे? माइनस, तो कितना आंसर होगा? बीस हजार। बोलो क्लियर हो गया सबका? GDP जीएनपी समझे? अब देखो, अब एक चीज होता है एनडीपी, एक है एनएनपी, सब कुछ नहीं है, ध्यान सुनिए। एनडीपी सुनो, एनडीपी, एनडीपी का मतलब होता है GDP माइनस डेप्रिसिएशन बोलते हैं, डेप्रिसिएशन घिसावट। सुनो ध्यान से पहले। और एनएनपी होता है जीएनपी माइनस घिसावट। घिसावट माइनस कर देंगे तो जीएनपी में घिसावट घटाएंगे तो एनएनपी, और GDP में घिसावट माइनस करेंगे तो एनडीपी। एन का मतलब होता है नेट, नेट, और ये क्या है? Domestic product, net domestic product. निवल, निवल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद में घिसावट घटा देंगे तो निवल, निवल को शुद्ध भी लिखते हैं। नेट नेशनल प्रोडक्ट, निवल राष्ट्रीय उत्पाद, निवल यानी कि शुद्ध, निवल का मतलब शुद्ध हो गया। हम एग्जाम्पल समझाते हैं। कई लड़का यहां पे है, GDP हो गया और जीएनपी, वो बैठ के मेरा ही आय जोड़ते रहता है कि सर कितना कमा रहे।
कई है, वो हम जानते हैं, वो खाली गिनते रहता है कि देख कितना बेंच हो, अब क्या वो एक बेंच पर है, अब पूरा गिनो, अब फिर कहेगा अरे शाम में अलग, तो देख लो कई ऐसा भी है। तो मान लो कि 200 स्टूडेंट शाम तक में, तो 1000 रुपया सब दे रहा है, कितना हो गया? हम अपने आय से समझा, 2 लाख हो गया ना। ये जो तुम देखे इसको बोलते GDP, देश के अंदर कुल कितना उत्पादन है, GDP है। फिर कोई कहेगा आओ नेटवा पे जो कभी कभी भेजते हैं वो भी ना है। तो GDP में ध्यान सुनो, GDP का मतलब देश के अंदर उत्पादन, और नेट से मान लो एक साल में 1 लाख रुपया आया तो 2 लाख प्लस 1 लाख, अब 2 लाख तो ये तो महीना का हो गया, साल का कर देते हैं, 12 दूनी कितना हो जाएगा? तुम लोग तो बौराहा हो रहा, 1 लाख साल कितना हो गया ये 25 लाख। ये जो तुम देखे इसको क्या बोलते हैं? जीएनपी। अच्छा एक बात बताओ, यूट्यूब से जो हमको पैसा आ रहा है, वो यूट्यूब से पैसा जो हमको आ रहा है वो विदेश से आ रहा है कि देश से आ रहा है? इसका मतलब हम विदेश जाके कमाए हैं, नहीं हो गए तो विदेश जाइए कि ना कमाए, यूट्यूब हमको पैसा भेजा, अरे बोलो हाँ ना, तो वो जीएनपी में जुड़ेगा कि GDP में? वो जीएनपी में जुड़ेगा। आप बढ़िया सुनना, ध्यान दो, जब आप इतना निकाले तब कोई लड़का तेज हुआ और वो लड़का कह रहा है कि ना ना ये तुम GDP जो जोड़ लिया ये भी गलत है, 24 लाख GDP जोड़ लिया ये गलत है, काहे? ध्यान सुनना, आप बताइए हम एक बेंच खरीदे थे 2000, आ, आप बैठ के इसको घिस दिए, आप बाहर बेचेंगे तो कितना 2000 में बिकेगा? हम बोर्ड खरीदे थे 3 लाख में, बाहर बेचेंगे 70,000, 1 लाख में बिकेगा, 2 लाख कहां गया? तुम देख देख के घिस दिया इसको। तो यही घिसावट है। घिसावट का मतलब समझे? घिसावट यही है, जितना का चीज पंखा चला रहे हैं हम, हम खरीदे थे 1500 में, बिकेगा 700 में, 800 कहां गया मेरा? वो घिसावट है। मशीन चल रहा है, उत्पादन हो रहा है, घिस गया, घिसावट है। अरे बोले बात समझ रहे हो? वही घिसावट को अगर GDP में घिसावट माइनस कर देंगे तो बोलो क्या आएगा? रेल चल रहा है, आपने कहा कि रेल से इतना पैसा आया सरकार को, सरकार कहेगी अच्छा अब पटरी जो घिस गया, नहीं घिसा तो पटरी घिसा, रेल में ट्रेन खराब हो रहा है, बॉगी खराब हो रहा है, कोई पंखा लेके जा रहा है, तो घिसावट है, वो घिसावट घटाएंगे तब ही शुद्ध निकलेगा, इसको कहेंगे शुद्ध घरेलू उत्पाद। अरे बोलो, विदेश से प्राप्त आय कर लिए जीएनपी, तो इसमें भी घिसावट है, ये घिसावट घटाओगे डिप्रिसिएशन, तो इसको क्या कहेंगे? एनएनपी। बस और कुछ है ये क्या? एनएनपी जीएनपी सब समझ में आया? नीचे लिख देंगे जीएनपी तो हो गया, एनएनपी हेडिंग बनाओ, हेडिंग वेडिंग क्या बनाना, नेट नेशनल प्रोडक्ट, जल्दी जल्दी लिखिए, नेट नेशनल प्रोडक्ट, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, शुद्ध का मतलब निवल। बताइए एन एन पी किससे निकलेगा, GDP से कि जीएनपी से? जीएनपी से। क्या घटाना होता है? डेप्रिसिएशन, घिसावट। लिख लिए, एनडीपी, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, शुद्ध घरेलू उत्पाद। शुद्ध को ही निवल बोलते हैं, कंफ्यूज मत करना इस सबसे। तो एनडीपी बोलिए किससे निकलेगा, जी, GDP से कि एनडीपी से? जी, GDP से जीएनपी से? GDP में क्या घटाएंगे? घिसावट, वही डिप्रिसिएशन। जल्दी लिख लीजिए इसको। अब एक बार इसको समअप करते हैं, ध्यान दीजिए। हम लोग नेशनल इनकम पढ़े थे, अभी तो समझो नेशनल इनकम पढ़े भी नहीं, चार पैमाना पढ़े नापने के लिए, GDP, जीएनपी, एनएन, पहले GDP के साथ एनडीपी लिख देते हैं, एनडीपी, जीएनपी और एनएनपी। बताइए GDP से क्या पता चलता था? किसी भी देश की क्रय शक्ति, परचेजिंग पावर पता चलता है कि देश में कितना उत्पादन हो सकता है। एनडीपी तो इसी का शुद्ध रूप हो गया, इसमें दिक्कत नहीं। जीएनपी से क्या पता चलता है? सोचो जीएनपी में क्या है, देश के राष्ट्रीय मतलब नागरिकों के द्वारा उत्पादन है। किसके द्वारा उत्पादन है? नागरिकों के द्वारा। तो नागरिक द्वारा उत्पादन है। और आपको हम बताएं एक्स और एम वाला बात याद है, जीएनपी बराबर होता था GDP plus X minus M. अब देखो ध्यान से, अगर एक्स और एम बराबर है तब तो जीरो है, तब तो समझ गए कि बंद अर्थव्यवस्था। अगर हम लोग का आदमी विदेश में ज्यादा काम कर रहा है, ज्यादा पैसा कमा रहा है, हम लोग का आदमी, अब विदेशी कम पैसा कमा रहा है, तो बताओ हम लोग फायदा में कि घाटा में? इसी को बोलते हैं भुगतान संतुलन, balance of payment. Balance of payment हमारे पक्ष में। लेकिन अगर विदेश का आदमी देश में आके ज्यादा कमा रहा है, जैसे हम यही उदाहरण दिए आपको राम और श्याम वाला, कहां गया, अरे यार भक्त, फिर से लिखने में क्या कष्ट। यही उदाहरण दिए, मान लो कि राम था कितना कमा रहा था, चार हजार, श्याम था छह हजार, और एगो मोहनमा। अभी जो गीता रानी है ये मान लो कि कहती कि नहीं हम पैसा लेंगे तीस हजार, हम लोग का आदमी विदेश में बारह हजार कमा रहा है, आई तीस हजार मांग रही है कि हम कटरीना के यहाँ काम किए हुए हैं तो मेरा भाव ज्यादा। अरे हो सकता है ना, तो बारह हजार कमा ही रहा है बाहर में, अब बाहर कितना भेज दिए तीस। तो बताओ ये बैलेंस ऑफ पेमेंट या फिर ये व्यापार घाटे का सौदा है कि मुनाफे का? तो व्यापार संतुलन इस घर के पक्ष में नहीं है, लेकिन ये कहे कि नहीं हम तीन हजार लेंगे। अब आप सोचो कि बारह हजार बाहर से कमाए, अब बाहर वाली को कितना दे रहे हैं तीन हजार, तो बताओ बैलेंस ऑफ पेमेंट इस घर के पक्ष में है कि नहीं? बस इसीलिए हम आपसे कह रहे हैं कि जो x माइनस एम देख रहे हो जीएनपी, यही जीएनपी भुगतान संतुलन को दर्शाता है। और एक बहुत अच्छा ऑब्जेक्टिव का सवाल कि इनमें से कौन सा आंकड़ा भुगतान संतुलन को दर्शाता है, तो जीएनपी भुगतान संतुलन दर्शाता है, ये भुगतान संतुलन दर्शाता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट। अगर एक्स ज्यादा है विकसित देश, एक्स ज्यादा है विकसित देश अगर यूएस है तो उसके पक्ष में भुगतान संतुलन, हम लोग के पक्ष में भुगतान संतुलन नहीं है। हम लोग कमाते कम है, दे ज्यादा देते हैं। अरे यूट्यूब हमारे से ज्यादा पैसा लेके चला जाता है, जबकि हमारा आदमी अमेरिका में कम पैसा कमाता है। बोलो क्लियर है? तो भुगतान संतुलन भारत के पक्ष में है कि दूसरे देश के? दूसरे देश के, हमारे पक्ष में अभी नहीं है। तो भुगतान संतुलन दर्शाता है जीएनपी। और ये जो एनएनपी देख रहे हो इसी को बोलते हैं शुद्ध आय। घिसावट उसावट समाप्त कर दिए राष्ट्र का नागरिक। एनएनपी का मतलब क्या हुआ? देश में कितना पैसा आया, चाहे देसी आदमी हो चाहे विदेश में देसी आदमी हो कमा के भेजा, देश में शुद्ध रूप से कितना बचा वही है एनएनपी। घिसावट और माइनस करके शुद्ध रूप से कितना बचा उसको शुद्ध आय कहते हैं। इसीलिए एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट को कारक, कारक लागत याद है जी? अरे हम बोल रहे हैं कारक लागत समझ में आ रहा है? भूमि, श्रम, पूंजी। भूमि के लिए क्या लगता है? किराया। श्रम के लिए वेतन, पूंजी के लिए ब्याज, और व्यवसायी के लिए ये जोड़ेंगे तो क्या आएगा? कारक लागत। एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट, कारक लागत पर एनएनपी को राष्ट्रीय आय कहते हैं। एनएनपी किस पर? एफसी पर, इसी को नेशनल इनकम बोलते हैं। देखो यही चैप्टर पढ़े थे और अभी चैप्टर खत्म हुआ तब आपको इस चैप्टर का डेफिनेशन समझ आया कि निवल राष्ट्रीय उत्पाद कारक लागत पर राष्ट्रीय आय कहलाता है। नेशनल इनकम है क्या? शुद्ध नेशनल इनकम क्या है? निवल राष्ट्रीय उत्पाद, नेट नेशनल प्रोडक्ट किस पर? कारक लागत पर, बाजार लागत पर नहीं, फैक्ट्री में कितना का बना है उस पर नेशनल इनकम कहलाता है। जल्दी से लिखिए चार पैमाने, लिखो राष्ट्रीय आय की गणना की चार विधि, four methods of calculation for national income.
पहला लिखिए GDP, डैश देके लिखो, यह किसी अर्थव्यवस्था की क्रय शक्ति का सूचक है। यह किसी अर्थव्यवस्था की क्रय शक्ति का सूचक है। It is the indicator of purchasing power of an economy. देखो यही ये जो लिख रहे हो, स्टार लगा देना, आपको एग्जाम में इसी सवाल आएगा। यह किसी अर्थव्यवस्था के क्रय शक्ति का सूचक है। It is the indicator of purchasing power of an economy. Bihar police वगैरह में डायरेक्ट सवाल यही सब पूछेगा कि क्रय शक्ति का सूचक, तो GDP. दूसरा लिखेंगे एनडीपी, यह शुद्ध क्रय शक्ति दर्शाता है। It indicates net purchasing power. यह शुद्ध क्रय शक्ति दर्शाता है। It indicates net purchasing power. यह शुद्ध क्रय शक्ति दर्शाता है। यह शुद्ध क्रय शक्ति दर्शाता है। जीएनपी तीन नंबर, इस, इस पेज से पूरा सवाल आएगा, संभावना। जीएनपी लिख के डैश, यह किसी अर्थव्यवस्था के भुगतान संतुलन का सूचक है। यह किसी अर्थव्यवस्था के भुगतान संतुलन का सूचक है। यह किसी अर्थव्यवस्था के भुगतान संतुलन का सूचक है। It is the indicator of balance of payment of any economy. यह किसी अर्थव्यवस्था के भुगतान संतुलन का सूचक है। भुगतान संतुलन का सूचक है। लिख लिए, इसी में लिखेंगे one, X less greater than M. बताओ ज्यादा कमा के ही, हमारे यहाँ से ज्यादा आदमी कमा के जा रहा, बोलो हमारा आदमी ज्यादा कमा रहा है विदेश में, तो ये पक्ष में है कि विपक्ष में? पक्ष में। भुगतान संतुलन पक्ष में, बीओपी पक्ष में। लिखिए जल्दी से, पहला number X greater than M, bracket में लिखना भुगतान संतुलन पक्ष में, बीओपी इन फेवर, भुगतान संतुलन पक्ष में। नीचे लिखो दो number, X less than M, favour में होगा कि डिसफेवर करेगा? विपक्ष में। भुगतान संतुलन पक्ष में नहीं, एक्स लेस देन एम भुगतान संतुलन पक्ष में नहीं।
भारत का स्थिति बोलो तो दोनों में से कौन है, एक की दो? दो। दिमाग में सेट रखो, भारत का आदमी एक्स को कोई वैल्यू नहीं देता है, एम का ही वैल्यू। एक्स को वैल्यू दे रहा है भारत का आदमी? नहीं दे रहा है। ये कहना ये भारत के लिए, और जहां एक्स को ज्यादा वैल्यू मिल रहा है वो हमारे लिए नहीं है, वो विकसित अर्थव्यवस्था। क्लियर हो गया? चलिए नीचे लिखेंगे एनएनपी। एनएनपी यह शुद्ध आय है, यह शुद्ध आय है, it is net, net income, यह शुद्ध आय है। नीचे लिखो इसी में एनएनपी ब्रैकेट लगा के एफसी बराबर एनआई। ये सब समझ में लड़का को नहीं आता कि क्या किताब में लिख दिया। पहले ही वाला लिखिए, उसके बाद लिखवाते हैं। That is, चलो जल्दी करो पांच मिनट। That is, बोलो ये क्या लिखा हुआ है जी? नेट नेशनल प्रोडक्ट किस चीज पर? फैक्टर कॉस्ट क्या कहलाता है? नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय। देखिए that is करके लिखिए। कारक लागत पर, कारक लागत पर, कारक लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद, कारक लागत पर निवल यानी शुद्ध लिखो ना, निवल इधर, कारक लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद राष्ट्रीय आय कहलाता है। राष्ट्रीय आय को लाल कलम से कर देंगे, राष्ट्रीय आय कहलाता है। कारक लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद क्या कहलाता है? राष्ट्रीय आय कहलाता है। मेरे दोस्त एक बात खाली कोई बताइए, चलिए आप खड़ा होइए, बताओ GDP किस पर निकलता है, कारक लागत पर या मार्केट प्राइस पर? हाँ पक्का ना? बैठिए, बहुत अच्छा। GDP हम लोग निकालते हैं मार्केट प्राइस पर। अब सुनते रहना, ये वाला खराब लगेगा देखने में, नहीं तो समझ लो तो आसान लगेगा, ये हर किताब में तुमको मिलेगा। मार्केट प्राइस पर GDP निकलता है। आप ये बताइए कि अगर हम GDP, सुनना ध्यान से दोस्त, दो मिनट बस लास्ट है। GDP मार्केट प्राइस पर हम जानते हैं निकाल लिए, देश का उत्पादन कैसे निकालते हैं, किस विधि से? आय विधि से, इनकम मेथड से निकालते हैं ना। हमारे यहाँ उत्पाद विधि से नहीं निकाला जाता था, जाता है, किससे निकालते हैं? Income method. अरे इनकम मेथड समझते हैं? देश में जितना उत्पादन होता है, सरकार कहती है कि हर महीना के अंत में या मार्च में, मार्च लास्ट में आप अपना आईटीआर जमा कीजिए।
आईटीआर का मतलब इनकम टैक्स रिटर्न। इसका क्या अर्थ हुआ? इससे डरना नहीं है। आईटीआर का मतलब जितना आप उत्पादन किए हो, आपका जितना इनकम है, वो आके सच सच सरकार को बता दो। सरकार कहेगी कोई बात नहीं, तुम अगर पांच लाख से कम कमाए हो तो टैक्स नहीं लेंगे, छोड़ देंगे, जाओ। अब पांच से ऊपर आए, सात लाख हुआ, तो सरकार कहेगी अरे ज्यादा कमा रहे हो। जैसे अभी तुम देखा हमको पच्चीस लाख आ गया, एग्जाम्पल दे रहे हैं, तो पच्चीस आया तो सर, सरकार कहेगी कि पूरा पूरा ज्यादा मार रहे हैं, एगो इंजेक्शन तैयार रखी, टैक्स कहते हैं उसको, खींच लेगी। अरे बात समझ रहे हैं? आज जिसको कम पैसा है उसको इंजेक्शन दे दिया कि तुम लो, उधर से खींचे हैं तुमको लो। इसी को तो देश कह रहे हैं। ध्यान सुनो, पांच लाख से कम है, पांच लाख से कम है तो आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। छह लाख हुआ आपको टैक्स लगेगा। अब आप बताइए, भारत में यही सिस्टम चलता। भारत में आदमी अपना इनकम शो करना चाहेगा, वो कहेगा पांच से कम में शो करो। भारत में यही स्थिति है। गांव में जाएंगे, बिहार में तो और खराब स्थिति है। गांव में जाएंगे तो गांव में अगर पूछा कि आप कितना कमाते हैं, तो पहले पूछेगा कौन है आप, तो जी हम इनकम टैक्स, इनकम टैक्स कहां कमाते हैं? अरे छह गो भैंस है, भैंस ऐसा बीस खाए ले रहती, कुछ नहीं। अरे नहीं कर देगा आदमी। तो यही आप समझना, इसी को कह रहे हैं कि इनकम टैक्स रिटर्न। अगर वो पांच लाख भी बता देगा तो टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन छह बताएगा तो सरकार टैक्स ले लेगी। इसीलिए हर साल के मार्च महीने में हर व्यक्ति को आईटीआर भरना पड़ता है, और हर व्यक्ति इंडिया में चाहता है कि हम आईटीआर छिपा लें, इनकम टैक्स रिटर्न कम दिखाएं ताकि हमको पांच लाख के अंदर आ जाए तो पैसा नहीं लगे। लेकिन सरकारी कर्मचारी बड़ा दिक्कत में, उसका तो डायरेक्ट बैलेंस किसके पास? सरकार के पास। अब एक महीना में पचास हजार सैलरी मिल रहा है दरोगा को, बारह महीना गुना कर दो, छह लाख हो गया। दरोगा कहा मालिक पांच लाख तक छोड़ ही रहे हैं, छह लाख, तो कहेगा कुछ नहीं, एक लाख ज्यादा खींचे हो, चलो लाओ तीस परसेंट। अब वो सोचो कि अगर पांच कमाता तो उसका पांच बचता, लेकिन छह लाख का तीस परसेंट अगर आप कर दो, ये चार लाख बीस हजार उसके हाथ में बचता है। पांच कमाता तो पांच बचता, छह कमाया तो चार बीस बचा, इसीलिए वो चार सौ बीस भी होता। अरे समझ रहे हो कि नहीं? तो कुल मिला के सरकार हालांकि चाहती है कि किसी का सैलरी अगर मिले तो चालीस पांच का पार हुआ तो वो चाहती है कि साठ हजार बासठ हजार इसको कर दो, ताकि बोले कि अरे साठ एएसएम है, साठ छप्पन हजार सैलरी है। का नाम समझ गए कितना बच रहा है जो हम जान रहे हैं, बात समझ लो। लेकिन गांव में आदमी सो ही नहीं करता। इसीलिए आपको जान के आश्चर्य होगा कि सीएसओ जो डाटा पब्लिश करती है उसमें बिहार का इनकम सबसे कम, सबसे कम GDP कौन सा राज्य का है? बिहार का। क्यों? यहां का आदमी सो ही नहीं करता है। गांव चल जाएगा, मजाल है कि वो इनकम टैक्स वाला से बात कर ले, वो सुनेगा कहेगा कहां कुछ कमाते, कुछ नहीं कमाते हैं, और हम ही को दे दीजिए इंदिरा आवास। तो बोलो ये GDP समझ, ध्यान दो, तो मार्केट प्राइस पर GDP जो निकाले, बताइए इसमें अगर हम घिसावट घटा देंगे तो क्या निकलेगा? अरे GDP में घिसावट घटाएंगे क्या निकलेगा? हाँ?
एनपी, एनडीपी, हम कहें एनपी को चीज बोल रहा। अच्छा बताइए, मार्केट प्राइस पर था तो एनडीपी किस पे निकलेगा? जल्दी बोलो। मार्केट प्राइस पे निकलेगा। बहुत बढ़िया, एनडीपी मार्केट प्राइस पर ही निकलेगा। क्या क्लियर हो रहा है इतना? जल्दी लिखिए इसको। ये वाला ग्राफ रहेगा, क्वेश्चन लिख लिए इतना? हाँ, आई क्यों लिख दिए। अब एनडीपी से हम लोग को निकालना है एनएनपी। ये भी किस पे निकलेगा? मार्केट प्राइस पे। कैसे निकलेगा सर? एनडीपी से GDP से कैसे निकलता है बताओ तो? जीएनपी कैसे निकलता है GDP से? GDP में क्या जोड़ते हैं? एक्स, और घटाते क्या है? एम। तो यहां भी कर दो। एनडीपी है हमारे पास factor cost, sorry market price पर, इसमें से एक्स जोड़ दिए, एम घटा दिए। ये वाला है मेरे पास, एक्स जोड़ के एम घटा दिए तो एनएनपी निकल गया। एक्स जोड़ोगे एम घटाओगे तो एनडीपी से एनएनपी निकल जाएगा, जीएनपी से GDP से जीएनपी निकल जाएगा। एक्स जोड़ना एम घटाना। अच्छा अब एक बात बताइए तो, अगर हम फैक्टर कॉस्ट करें, फैक्ट्री में बना चार हजार का सामान, सरकार क्या फैक्ट्री कॉस्ट पर टैक्स लेती है? नहीं। अगर इस पे टैक्स सरकार जोड़ेगी और क्या घटाएगी? सब्सिडी, तो इसी को क्या बोलते हैं? मार्केट प्राइस नहीं कहेंगे जी। तो फैक्टर मार्केट प्राइस, सुनना ध्यान से दोस्त, मार्केट प्राइस का मतलब है सर फैक्टर कॉस्ट, इसमें टैक्स जोड़ देना है और घटाना क्या है? सब्सिडी। सुनो ध्यान से दोस्त, सरकार जो सब्सिडी देती है वो घटा देना। सुनो, क्या हम फैक्टर कॉस्ट निकाल सकते हैं इससे? देखो तो फैक्टर कॉस्ट क्या ऐसे होगा, एमपी यानी मार्केट प्राइस में टैक्स घटेगा और क्या जुटेगा? सब्सिडी। नहीं जुटेगा? ये ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछेगा। अभी हम बताते हैं क्या क्वेश्चन। हमारे पास मार्केट प्राइस पर है एनएनपी, मार्केट प्राइस पर है, बोलो इसमें टैक्स घटा दें, सब्सिडी जोड़ दें तो फैक्टर कॉस्ट पर निकल जाएगा। अरे बोलो, तो हमारे पास जो है उससे हम देखो क्या निकाल देते हैं, ध्यान सुनना, हम निकाल देंगे एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। जिसको समझ नहीं आ रहा है उसके लिए एक लाइन बात लास्ट में बोलेंगे। एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट बराबर जो एनएनपी मार्केट प्राइस पर है, एनएनपी किस पर? मार्केट प्राइस पर, घटा क्या देंगे? टैक्स, और जोड़ क्या देंगे? सब्सिडी। ये जो निकला है, ये वाला जो निकला एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट, इसी को बोलते हैं राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम। जिसको कुछ समझ में नहीं आया वो बस इतने याद रखना कि एनआई बराबर एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट, जो अभी आप लिखे हो, ये कैसे आया वो हम बताएं, आपको बस ये समझना है एनआई बराबर एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद कारक लागत पर राष्ट्रीय आय कहलाता है, मार्केट बाजार लागत पर नहीं, कारक लागत पर। बोलो क्लियर है सबका? जिसको कुछ समझ नहीं आया इसे कोई मतलब नहीं, आप बस ये ध्यान रखिए कि एनएनपी फैक्टर कॉस्ट कर देंगे तो नेशनल इनकम आ जाएगा। बस इतना बात याद रखोगे, आपका ऑब्जेक्टिव गलत नहीं होगा। टोटल चौदह सवाल है, कल कर लेंगे, आज छोड़ देते हैं। चैप्टर आपका खत्म हो गया, एक बार रिवाइज करके आना। देख लो सब सवाल एग्जाम का पूछा हुआ है, इस बार के दरोगा का भी दो सवाल इसमें लिया हुआ है, तो चौदह सवाल में और बाकी है तो कल हम लोग करेंगे। जिसका ये क्लियर होगा वो सवाल कर लेगा। ये चैप्टर हम लोग का खत्म हुआ, ये बाहरी चैप्टर था। कल हम लोग थोड़ा आसान चैप्टर स्टार्ट करेंगे, आर्थिक नियोजन, कहानी वाला चैप्टर है, सुन के मजा आएगा। आज के लिए इतना ही रहेगा। Bye bye, take care, see you.